दोस्तों मैं घर से निकल गया हूँ, जा रहा हूँ अल्ट्रासाउंड करवाने और पेट की वजह से पेट के सकसक्की जो है इसे मिटाना है। और तबीयत तो ठीक ही है, पहले इलाज करवाए थे लेकिन कुछ शक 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 से बुझा रहा है, इसलिए मैं जा रहा हूँ डॉक्टर के पास, अल्ट्रासाउंड वाला के पास दिखवाने और थोड़ा अल्ट्रासाउंड करवाएंगे, क्या निकलता है जांच में। दोस्तों नहर के सीन देख लीजिए। दोस्तों मैं नहर पर खड़ा हूँ और बम नहर में पानी छूट चुका है। देखिए धार बह रहा है कैसे। दोस्तों मैं अल्ट्रासाउंड वाला के यहाँ बैठा हूँ जांच करवाने के लिए।
हेलो दोस्तों, मैं हूँ Bharat Kumar Paswan. Blog channel new में आप लोग का स्वागत है। आज मैं एक इम्पोर्टेंट बात बताने वाला हूँ बीमारी के बारे में, और वीडियो के बारे में बाद में बताऊंगा। पहले जो हमारे ऊपर बीता है सो बता दे रहे हैं। पहले हमको सूजन का इलाज चला था और हमने किए थे सूजन का इलाज। पेट में दर्द उठ रहा था, एक महीना पहले की बात है। तो डॉक्टर के पास गए, अल्ट्रासाउंड हुआ और दवाई भी लिखा, दवाई भी हमने खाए। दवाई खाते खाते समझिए कि ठीक भी हो गया, बीमारी तो दूर हो गया, लेकिन फिर अंदर से हमको शक बुझा रहा था कि बीमारी हमारे पास अभी है। तो एक महीना के बाद एक महीना के बाद हमने फिर जांच करवाए, अल्ट्रासाउंड किए तो फिर सूजन निकल गया उसमें फिर दोबारा। तो दवाई खाना होगा। दवाई दोबारा खाकर हमने फिर बीमारी को सुलझाए और इलाज करवाए। इलाज करवाने के बाद अब सही है, क्योंकि कोई भी काम कीजिए तो अधूरा काम नहीं कीजिए, पूरा काम कर के छोड़िए ना, तो वही काम जो है से आपका भारी पड़ जाता है। जैसे कोई काम में अस्कता जाए, कोई काम कर रहे हैं उसमें आधा काम करके अस्कता जाने के बाद वो काम ठहर जाता है, फिर वही काम भारी पड़ जाता है। तो काम, कोई भी काम कीजिए, कोई ऐसा काम कीजिए, पूरा काम कीजिए, ठीक रहता है। लेकिन सबसे ज़्यादा बीमारी में पूरा काम कीजिए, कोर्स पर दवाई खाइए और सुलझा के उसको हटाइए, नहीं तो थोड़ा सा भी लीकेज कहीं रह जाए वही बीमारी फैल जाता है। तो हम सारा कोर्स कर लिए थे दवाई का, फिर भी हमको पास शौक बुझाया कि हमारे पास बीमारी अभी है। तो अल्ट्रासाउंड कर, करवाने गए तो उसमें बीमारी निकल गई, सूजन। तो फिर दवाई खाकर हमने उसको ख़त्म किए। तो आप लोग से निवेदन है कि कोई भी काम करे बीमारी के बारे में, काम तो बहुत है लेकिन बीमारी के बारे में काम करे तो उस बीमारी को ख़त्म करके छोड़े। शरीर का अंग में बढ़ जाने के बाद सब चीज़ से दिक्कत होता है और काम करने में, चाहे कमाने में, चाहे चलने में, बोलने में, सब चीज़ से दिक्कत पहुंचाता है बीमारी। ज़्यादा अपेंडिक्स होने के बाद उसको ऑपरेशन करना पड़ता है और कम रहने के बाद दवाई से सूख जाता है, लेकिन सूजन जो है दवाई से ही ठीक हो जाता है। इसीलिए कहते हैं आप लोग का कि आप लोग भी मने गलती न करें।
वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन घंटी नए हो तो दबा लीजिएगा। और इससे विशेष क्या कहे, हमने बीमारी पर वीडियो बना दी। जय हिंद, जय भारत।